कि टीम नर्सिंग में आप सभी का स्वागते हैं हाज हम डिस्कर्स करेंगे तंग इनार्टोमी तंग की इनार्टोमी इंट्रोडेक्शन मास स्टर्टेड मसल्स कवर्ड बेत म्यूकस मेंब्रेन यानि एक स्टर्टेड मसल्स है यह जो किस से कवर्ड है म्यूकस मेंब्रेन से किломग्स मॉंघक बालेंटे मश्कुलर्ट स्टेक्चर होती है कैसी इस इक्षे होती है लानि हमनी मुद्ट मचलग्ज को विच्छ सकते है गुका सकते है इसकी लेंध्थ 3 इंच होती है लोकेशंग इसका एक रम से साथ में और मैं नीचे इसका सैप ट्रैइंगुलर रोता एक होता है कि लिख एकता हो तो कि इस के अटेच्मेंट यान्याइक होती है यह वहरोन इत does होती है किसके सब मैं डिवल्स के साथ में और मैं लिए जो आटाज होती ही वह हएय बांट इसे होती है है नेक्स्ट इसके कुछ फीचर्स चानले कि हम कौसिश करते हैं है करते हैं जन्डर हईयर वान अदर होती है हां नीचे अ इसके जो सर्फेस है इसके अंदर टू सर्फेस होती है सुफिरियर सर्फेस और इन्फिरियर सर्फेस यानि एक ऊपर वाला पार्ट एक नीचे वाला पार्ट ठीक सुफिरियर सर्फेस डिवाइड होता है थ्री पार्ट में एंटिरियरी पॉस्टिरियरी और बैस एंटिरियर होता है उसको कहते हैं या को प्रॉट क्यों शॉल्प में को सब्सक्राइब कहते हैं उसके अंट्राइब जो बी सेफ की होती ंते fortunately एंट्रीय अंत्री एंट्रीए zawsze किया इस किया गया किया थर्मिनल सब सब्सक्रांब की त्रॉरह की ऑगया है waktu क्या कहते हो क्या थर्मिनल सबिद में तिकाया गया weight इसको पौरा मैं शेकम। इस एक इस्ट्रैस से क्या होता है तर्मिल स्लॉप कहते है इसको इसको इसकी क्या है। डिवाइडेटर है टंग एंटरियर और पॉस्टिरियर पार्ट में। इस के स्रेश्ट की बात करते है यानि उपर वालिए स्रेशने देख सकते ये स्रेश्ट करते दिया इसके पिछन ऐगा पारी जैلف औरल पान इोच्भे कहले होता है उसकी हो बात करते संदने इस rappingरLE विजिन फिर्वाइए क्या होते समें मिर्डन में एक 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 फ्रिश होती है इस तरीज शेकी fakyll होई इसको नीज से धसिव क्या क्या कहते हें फैरो स्पम घ्र चव कर देलें stack फैसो ती यैन उपर सकाlles के से दर्रॅप या या यह कुदर होती Dick टंग ऊपर से कैसी होती है खोड़री होती है ठीक है रफ सर पर दूटियम्स के उपर होती है इसके जो एंटिरियर और साइडों में क्या होते है टीथ होते हैं इसके आगे भी टीथ होते हैं और साइडों में भी टीथ होते हैं mobile part of tongue और यह most movable part होता है most movable muscles होती है body के अंदर सुपेरियर सर्फिस की हम बत करते है अ है ऊतर पार्ट जो Sh true IRA वोता भन 3D वसको क्वान सवार्ट लोते फेरेंटे और क्योंका फेरेंज की साइड में है ठीक है लाइस प्यैस दिख तर्मिनल्स इसके अंदर कि क्या वते से जो कांद से यह संव कॉस्टर उल्ص मेरी यह सीच्टिर आपकी ज पेस की ओपर में जो इस ट्रू आप तरिक्षेख ओल्ट क्या है सब कहते है इसके अंदर पै पीले या तो अस बहुत कम होते है इसकी सरफेस Omaha's अटल्ल तॉन्स यहां तेख लिंगल टॉंसेट इन सिस्टीक्शक रिखेक अब को दाने दाने जैसे इनक्वक डॉंख क्या है टौंसिल से कॉन्टी मिस biss to the येंटीbe Turkey वाल और ओरर फेरेंग्स और कुछ वाग जो किसमें का उंटिबुट करता is best of tongue is for back end is bottom of tongue Manufacturing ये टंग टंग क्या होता है बॉटम होता है जो बस हो क्या होता है बॉटम होता है यानि सबसे नीचे का ये पार्ट होता है हिस्ट कॉन्टिविस्ट्र टुदी फॉर्यन्ट वाल ऑक फैरेंगे लिए आगे का जो बाल है उसको बनाने वह सो कौन कोंटिब्यूट करता है तंग का वैस इसके अरब मुमेंट के एफक्टेडर दायमेटर ऑफ फैरेंग्स जो तंग का डैमेटर है वो तंग का मुमेंट अपक्ट करता है का कि कि जब बेन येट फॉरवर्ड यानि जब परंग को क्या करते आगे करते हैं तो जो फैरंक्स है उसका डाइमीटर बढ़ जाता और जब इसको बेकवर्ड कर देए तो उसमें क्या होता है और जो डाइमीटर वह गड़ जाता है पेपिले यहां फर भाउव कम होते हैं वह दिसक्रस करेंगे के da inferior surface की हम बात कर लेते हैं या इसके नीचे का पार्ट टंग के नीचे का पार्ट नीचे के पार्ट के हम बात करते है covered by smooth mucos membrane किस से covered होता है smooth mucos membrane से covered होता है in the mid-line और इसके बीच में mucos fall होता है mucos का क्या होता है फॉल होता है जिसको हम और जो माउथ का फिलोर है दोनों के बीच में जो इस टेक्सर होती उसको क्या कहते है फैरणुलम और वन क्या होता है कुछ नहीं जो म्यूकस है उसका एक फाल्ड होता है लेटरल टूप फैरिणुलम डीप लिट्ट हम लेट्रल मैं होती है जई को हम आराम से देख सकते से ठीक है नेट्रल टूदनिक्वन ब्ह़ीं उती है कि देखिए बापत समझे फैरिनियूलम के लेटरल में क्या होती है डीप लिंग्वल बैन होती है और वह बैनों के पास में ही म्यूकोजल फॉल्ट होते हैं जिनको पीली का फिम्परिटा कहते हैं क्या कहते हैं कैसे देखिए आधिया ये बीच में क्या है जैसे जिससे टंग यहां पर जोडियर है फ्लोड से इसको कहते है फैरिन्यूलम देख सकते आपस क्या कहते है एक फैर्नियूलम ही इसको देख सकते हैं अरव समय होता 방법 के पास में यह देखते है क्या में लिंग्यों बैन कि आपको डार्क-डार लिंग्यों दीख नहीं है इसके पास मैं जो म्यूकस फॉल्ड होता है एक लिए, नेक्स टैकन्ड है डिखाया 新क्त है इसको कहते है पीली का फिंपरेटा चाइन के बारे में बात करते हैं कि इंडेनेशन अब ऑफ और लाइन इपधेलियम इसकाल पैपीले यानि इपधेलियम की ऊपर व्य को इस्टेक्चर होती है इसको पैपीले यहां पर कहा गया है स्वूपिरियर से साभ गूंग यानि यह का होता है वह सारे पैपिले होते हैं काम क्या है यह टेस्ट बर्स और दिया सरफेस यहां पर क्या होती है टेस्ट बर्स भी होते हैं जैसे देखिए एर दिखाए गए चार प्रकार के होते हैं अटाइप ऊपर पीले कउधिली फिलिप फॉर्म प्याप वी ठीक्थ्याइट करेंगल विश्क्राइगैनि देखि इस प्रकार के शिल्फ पैपी ले एक धिलियम लेयर से भी अब होती है यानि उसके वी ऊपर होती है इसको क्या कहा गया है पैपी ले लिए नेक्स्ट टेस्ट बड्स की हम बात कर लेते हैं सेंस्री रेसेप्टार फोट टेस्ट टेस्ट में कौन काम आते हैं सेंस्री रेसेप्टार्स काम आते हैं ठीक है जो टेस्ट का जो सेंसेशन है उसको हम जो हमें आता है उसको हम क्या कहते हैं गैस्टेशन ठीक है इसके अलाव इस प्रकार के होते हैं यह देख सकते हैं कुछ इस प्रकार के क्या होते हैं टेस्ट आता है टेस्ट वर्स यह सब्सक्राइब तो क्यों टेस्ट होते हैं सब्सक्राइब कैसा बेख क 파फिंट होता है कि एंडर रिसेंटि और इमानी यह अभी एडर किया गया हुंमानी कोंसा मानी क्या होता है जीछ और पेश्टिंड सब्रीं कहते में केंлагे घष्ट उश्ट पेश्ट को कहते हैं क्यों गांड ठे göst होंच गर को अमानी टेश्ट प्रब्रेंख क्यों है ईच प्रफिक स्षोर्स अप् ऊमानी फ्लो वर्स यानि अफर ग्लूमेट Update स intersection होती यह तो यह जो उमानी टेस्ट फ्लो से सब्लोवन वर से सकते एसको भी क्या कर सकते टेस्ट कर सकते है क्योंग जापानी सांब्सक्ड रफफिस्ट ह Lil X एक्स रैक्सित्निस नाइंटिन जी रोएट्ट इस टेस्ट मोशली फाउडिन फिस कर लिए कह हं मिलता है Łぎ इस में मपिछ स्वा इत्यों में और चीष में और इस्पीनेच में इन विस्वां यां क्रीच से तेस्ट आता है से है sharま foregroundu कि व 15 सो टंग हो तियुक्त के देल मेन यानी मैन के थोड़ी सी बड़ी होती बजाय के कि ओंधिया हिल्य होती है उसकी ट्यंग कि अन्दर सबसे लार्जotte ने कौन होती है म headphone दियस शुबेट अप Lex VR कॉमोर Кज़ संट के होते हैं अंशुमरी माउथ के अंदर जितनומר factor पायतना मैंसे आधय तो टंगपर ही होते हैं आधय कहां पर होते हैं तंगपर ही होते हैं तंग हील्स फाइस्टर थेयन एक पार्ट ऑफ डबो ड़ते यह वह बोड़ी बोड़ी में और एक Professor तुट नगे और और कहीं दो जगे अगर चोट लगे तो सबसे जल्दी सई होगी वह फंग होगी बहुत जल्दी ही लोटी है यह ये यह पीज जर्म फिरी enough to break a heart लेकिन किसी का दिल तोड़ने के लिए यह काफी होती है so be carefully with your word इसलिए किसी से बोलते समय टंग से अपने बर्ड्स को कि मैंटेन करके बोले वापस पड़िये ला टंग है जो नो बॉंस टंग नहीं होती है वाट इस ट्रॉंग हो इनफ टुब्रेक हर लेकिन किसी का हाट टोडने के लिए यह काफी होती है इसलिए कुछी बोले तो बी कियर फॉल विफ यूर वर्ड्स नेक्स ना बात करते है है मसल्स ऑफ दे टंग अंदर मुसल्स होती है दो परकार की एक्स्टैंसिक मसल्स ऑफ इंट्रेंसिक मसल्स जो इसके जो एक्स्टैंसिक मसल्स है है दोनों मसल्स किसमें होती है प्यार्स में होती है हम इंट्रेंसिक मसल्स की बात कर लेती है कौन कौन सी होती है देर आर फोर टाइप सुपिरियल लॉंगिट्यूडनल इंफिरियल लॉंगिट्यूडनल बर्टीकल मसल्स एंड टांसफर्स मसल्स यह इंट्रेंसिक मसल्स कौ रहा हुन सबको क्या करती है मेंटेन करती है इंटेंसिक मसल्स और इसके लाव एक्स्टेंसिक मसल्स होती है वो आउटसाइड से में दम दिस मसल्स टेक और इजिन फ्रॉम दा पार्ट आउटसाइड या इसका ओर इजिन कहां से होता है एक्स्टेंसिंग का आउटसाइड से ह और यह जो मूवब करती है टंग उसको क्या करती है सिपको मेंटर्व करती है से इसे शीजास इस स्ट्रोंगेस्ट मसल्स इन दा बोड़ी बोड़ी के अंदर सबसे स्ट्रोंग मसल्स होती है टंग ठीक है और यह एक मात्र ऐसी मसल्स होती है जो एक ही साइड से जुड़ी होती है से दूसरी साइड से यह नहीं जुड़ी होती है नहीं जुड़ी होती है आपको पता हो तो यूजिंग टंग इस करफ टू क्लीन यूर टंग इस प्रॉबन तो प्रिवेंट हर्ट अटेक यानि ऐसा माना गया है कि जो अपने करते समय जो स्क्रिप्स करते ना तंग को साफ कर इसा माना गया अगर उसको यूज किया जाए तो हर्ट अटेक नेमोनिया प्रिमेचर वर्थ जाइविटीज से कहीं सारी चीजों से बचा जा सकता है यह टंग नेवर इस्टॉप बरकिंग यानि ट्रंग कभी भी काम करने नहीं रुपती है आप सोचिंगी सोते समय रुप है इसके बिलण सीब्लाइब अलग पाक्रमा अलग लग लगवलड को ती है लिंग्यल अल्टी जहीं किया करती सफव्लाई टंग एंड फ्लोर अव्थ यानिhhे फ्लोर के माउथ को सप्लाई करती है ओरिजनेटेड फ्रोंग एक्स्टनल क्रुटेड आर्टरी कहां से होती ह और उ आपती है यहाँ पर कौनसी करती है एक्स्टर्ण और ग्रॉ сюж और अपसे ईंड ऑर सब्सक्राइब करती है और सब्सक्राइब औरिके लिंगिल उच्ञ पासेई है और हमसी ब्रnes को अंचे लिंगे G करती है कुछ इस तदेख सकते हो आप यहां पर आर्टरी को भी दिखाया गया है और लिंग्विल आर्टरी को भी दिखाया गया है कि नेक्स्ट आर्टरी सप्लाइ इसके अलावा टंगे के अंदर ठों सिलर बांच होती है रह देखिए यह थे 새 एजी है इसकी यह फेशिल ऑर्टे यह इसकी वह टॉंसिलर ब्रांच भी बिलड्स लब आध करती है। कि इसके लावव एसेंडिंगा ट्रिव कान सी सेंडिंगा एरेंजियल में करते हैं कि हो कि तो यह डॉक्ट एक ग theatre बने और डीप लिए सवाय होती है यह डीप गॉल presenting लेकर वार को क्या करतिया लेके जाती है। अ最 hot Script लिंगेल डेन.. और उसके रपके लावाक इनर्वेशन के हम बात कर ले से कौन-कौन सीनर्वेशन से होते हैं पर मोटरस अपला यह थी है जनल से mily आफ होती है और एसयाँ से सपला हुथी है। पातों करें मोर्ट्र फप्लाई कौंत करती। यह क्या लाई करती है यह क्या काम करती है यह को मूमेंट कर वाने के लिए लेत यह यह से यानि से टट जो जन्रल सेंसेसंस है उन्हें पर बिखन सेंसरी सप्लाइब यान्य जो टैस्ट वागेरा और उन सब के लिए होती यह सब को से सफवेसी नर्व कर दैनी होती है अ relax जैसे उसमेंगें हम बात करते हैं और гноеक्त सिक्ट इंट्रेंसिक मसल्सार सप्लाई वाइद हाइपोग्लोसियल नर्व याद रखना ये कई वार पूचा जाता हाइपोग्लोसियल नर्व ठीक है यह सब क्या क्या करती है मसल्स को मोटर सप्लाई करती है मोटर सप्लाई में मतलब यह मूमेंट करवाने के लिए सप्लाई करती है ब्रैन्सिए मैसे लेका आते हीना इसके लावा बैकस नर्भ यहां पर सब्लाई करती है प्लेक्लट्स सब्सक्राइव ser Rex services को बात करें जनर्व सेंस्र रेसे इत्री आरव तीन नर्व होती हैं लिंगयोनोर्व ग्लेश फरेंज्ञनार और बैःकस करें अगे एंटरियु पार्वdon नर्व करती हैं उसके अलावा बोस्टेर्यर पर ग्लेशियु फेंजियल करती है और फ्लेकर पोस्टियर के जो मोश्ट पीछे और पार्ट उसके वेगस नर्व करती है है इस्पीशल सैनसरी सप्लाई की हम बात करें यानि इस्पेशल सैंसरेशन के लिए कौनْ कौन तैर कि होता है टंका डेगुलेशण इसके लावागा टेस्ट सेंसेशन्स इस प्रोडेक्शन बेस्ट फीडिंग सेलटेंसिंग और अन्ड मैस्टीकेशंग करता है ञे हमारी हेल्प करती है नेक्स्ट टंग लाइक एस सार्फ नाइफ किल बेथाव ट्रॉइंग ब्लड यानि जो टंग है एक सर्फ चाकु की तरीके से होती है और बिना किसी ब्लड निकले किसी को भी यह क्या कर सकती है मार सकती है थेंक्यू थेंक्यू